congress की पूर्व प्रदेश प्रभारी और हरियाणा के सिरसा से congress की लोकसभा प्रत्याशी kumari shailja ने लीगल नोटिस भेजा है। पूर्व congress नेता चंद्रशेखर शुक्ल समेत नौ नेताओं को यह लीगल नोटिस भेजा गया है। सिरसा में चुनाव प्रचार प्रसार करने गए इन नेताओं ने आरोप लगाया था kumari shailja पर विधानसभा चुनाव में पैसे लेकर टिकट बेचने के आरोप इन पर लगाए गए थे। kumari shailja ने नोटिस में दो दिनों में आरोप सिद्ध करने या फिर माफी मांगने के लिए कहा है। ये नेता कुछ दिन पहले ही bjp में शामिल हुए हैं। और वहीं kumari shailja के लीगल नोटिस पर bjp के नेता चंद्रशेखर शुक्ल का बयान भी सामने आ गया। चंद्रशेखर शुक्ल ने कहा कि वो लीगल नोटिस से ना तो डरे थे और ना डरेंगे, इसका जवाब दिया जाएगा।
माननीय kumari shailja का लीगल नोटिस प्राप्त हुआ है और हम लोग छत्तीसगढ़ से सिरसा भारतीय जनता पार्टी की मोदी जी की रीति नीतियों का प्रचार करने आए हैं और छत्तीसगढ़ में वो सभी घटनाएं घटित हुई हैं उसकी वास्तविकता बताने आए हैं, लेकिन अपनी हार से वो बौखला गई है और इस बौखलाहट में खींच में उन्होंने हम लोगों को लीगल नोटिस भेजा है। इस नोटिस से ना हम डरे थे ना डरने वाले हैं।
ग्यारह पूर्व कांग्रेसी नेताओं को kumari shailja के लीगल नोटिस पर अब डिप्टी सीएम विजय शर्मा भी बयान दे रहे हैं और कह रहे हैं कि इन सभी नेताओं ने ठीक ही कहा, जिसके प्रभार में जो कुछ हुआ है वही बताया गया। शराब घोटाले से कोई इनकार नहीं कर सकता, महादेव ऐप के घोटाले को कोई नकार नहीं सकता। विजय शर्मा ने यह भी कहा कि bjp में आने से कुछ नहीं होगा, जो दोषी होंगे उन पर तो कार्रवाई होगी।
ठीक ही कहा जो भाजपा में शामिल हुए उन लोगों ने, और जो सच था वो कहा, जिसके प्रभार में जो कुछ हुआ उसी को बताया। शराब के घोटाले से कोई नकार नहीं सकता है। ईडी का उसमें प्रेस नोट है, ईडी का उसमें स्टेटमेंट है, ईडी के जांच है, उसमें सब कुछ है। महादेव ऐप के घोटाले से कोई नकार नहीं सकता, उस समय के कोल घोटाले से कोई नकार नहीं सकता, उसी समय का मामला है सब। तो कहा कि इनके संरक्षण में होता है तो क्या गलत कह दिया, बिल्कुल ठीक कहा है। और ये ग्यारह लोग जो हैं उनको ध्यान आ गया है भाई कि अभी ऐसी सरकारें नहीं चला करती हैं, सरकार को मेहनत करके काम करना चाहिए, इसलिए कहा इन्होंने।
सर सर उसमें शिशुपाल सोरी जी का नाम भी है, उसमें शिशुपाल सोरी जी का नाम भी है, कोयला घोटाले में वो भी आरोपी हैं, उनको भी नोटिस भेजा है और वो भाजपा में आजकल।
ये नोटिस के बीच में प्रचार प्रसार, नोटिस के बाद मतलब प्रचार प्रसार के दौरान नोटिस
है उनको ग्यारह लोगों को।
देखिए, मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ कि अनावश्यक इस तरह की बात की जाती है, भाजपा में आ गया तो ये हो गया, कोई नहीं भैया, जो दोषी होंगे सो होंगे, जो जांच होगी उसमें सबके बराबर के लिए बराबर जांच होगी, चाहे किसी भी पार्टी में रहे, उससे कोई लेन देन नहीं है। मसला ये है कि अंतिम निर्णय आने से पहले अगर ये कह रहे हैं कि इनके संरक्षण में ऐसा होता था तो इनकी जानकारी में होगी तब ना कह रहे हैं।
Chhattisgarh में congress के पूर्व नेताओं को kumari shailja की तरफ से लीगल नोटिस भेजा गया। इस पर congress के वरिष्ठ नेता धनेंद्र साहू कह रहे हैं कि किसी भी स्थापित नेता पर कोई आरोप लगाने का एक तरीका होता है, लेकिन उन नेताओं को आरोप लगाने को कोई अधिकार नहीं जो पार्टी छोड़ चुके हैं और bjp के इशारे पर काम कर रहे हैं। इन पर तो कठोर कार्रवाई होनी चाहिए।
प्रभारी महामंत्री को, प्रभारी सचिव को, महासचिव को के ऊपर किसी भी तरह से दोषारोपण करना और खासकर ऐसे लोगों के द्वारा जो लोगों खुद congress के प्रति जिनकी आस्था नहीं है, congress के प्रति समर्पित नहीं है, एक तो उनको नैतिक अधिकार नहीं है कि यहाँ आकर के वो इस तरह से हमारे संगठन के बारे में वो आज आरोप लगाएं। आरोप लगाए होते तो पार्टी में रह के आरोप लगाए होते, पार्टी के भीतर रह करके आरोप लगाए होते। ये तो भाजपा के एजेंट के रूप में जाकर के वहां पर काम कर रहे हैं।
Chhattisgarh में नई शिक्षा नीति के साथ इस साल से कॉलेजों में पढ़ाई शुरू हो जाएगी। इसकी तैयारी भी पूरी कर ली गई है। 22 मई को नई शिक्षा नीति को लेकर राज्य के सभी कॉलेजों में ऑर्डिनेंस पास किया जाएगा। विद्या परिषद, कार्य परिषद में इसे पास कर भेजा जाएगा। सरकार इसका प्रस्ताव बनाकर राज्यपाल को भेजेगी। नई शिक्षा नीति के कई फायदे छात्र छात्राओं को मिलेंगे, ऐसा भरोसा दिया गया है।
हाँ, इसमें देखिए नई शिक्षा नीति की तैयारियाँ लगभग हमारी 95 से 99 परसेंट के आसपास हो चुकी हैं। अभी हमको सिर्फ ऑर्डिनेंस पास करना है। हमको एक चिट्ठी हायर एजुकेशन से मिला हुआ है कि जो नई शिक्षा नीति का चार वर्षीय जो ग्रेजुएशन के जो पाठ्यक्रम है उसके तहत हमारा जो ऑर्डिनेंस बनना है वो ऑर्डिनेंस को विद्या परिषद और कार्य परिषद से पास करवाना रहता है। तो उसके लिए हमको वन वीक का टाइम मिला हुआ है। वन वीक में सारे विश्वविद्यालयों को ऑर्डिनेंस को पास करना है। तो हमारे जो बैठक है 22 तारीख को हमने बैठक रखा हुआ है, 22 तारीख को उस ऑर्डिनेंस को हम पास कर लेंगे। इसके अलावा सभी विश्वविद्यालय उसको अपने अपने जो कार्य परिषद होते हैं उससे पास करवाएंगे और उसको शासन को भेजेंगे। फिर उसके बाद शासन उसको माननीय राज्यपाल महोदय के पास अप्रूवल के लिए भेजते हैं। और जैसे ही ऑर्डिनेंस बन जाएगा तो फिर समझ लीजिए कि हमारा जो जो चार वर्षीय पाठ्यक्रम का जो हमारा रूल्स रेगुलेशन है, किस आधार पे कैसे पाठ्यक्रम होगा, कैसे वैल्यूएशन होगा, कैसे उसके एग्जाम पैटर्न होंगे, मार्किंग सिस्टम कैसे होगा, वो सारा चीज़ें ऑर्डिनेंस में लिखा हुआ है।
आईपीएल पर महादेव ऐप से सट्टा खिलाने वाले अंतर्राज्यीय सटोरियों पर कोरबा पुलिस ने बड़ी कार्रवाई अंजाम दी। गोवा से 7 और एक स्थानीय सटोरिये को कोरबा से गिरफ्तार कर लिया है। सातों आरोपी गोवा में बैठकर Mahadev M hundred, M one fifty one panel से आईपीएल सट्टा संचालित करते थे। महादेव ऑर्गेनाइजेशनल इनपुट पर पुलिस ने यह कार्रवाई की है। पुलिस के मुताबिक पकड़े गए अंतर्राज्यीय सटोरियों में छत्तीसगढ़ के चार, महाराष्ट्र के दो और हरियाणा का एक आरोपी शामिल है, जो गोवा में फ्लैट किराए पर लेकर महादेव सट्टा ऐप का पैनल चलाते थे। सटोरियों के कब्जे से तेरह लैपटॉप, अड़तालीस मोबाइल फोन, छब्बीस पासबुक, चौदह चेकबुक और चालीस एटीएम कार्ड जब्त किए गए।
Chhattisgarh, महाराष्ट्र एवं हरियाणा के जो निवासी ऐसे सात जो अवैध रूप से सट्टे का संचालन कर रहे थे, आईपीएल का सट्टा चला रहे थे, उनको गोवा से गिरफ्तार किया गया है। इन सटेरियों के पास से लगभग तेरह लैपटॉप, अड़तालीस मोबाइल, चालीस एटीएम, दस चेकबुक, कुल मशरूका लगभग पच्चीस लाख रुपए हमने जब्त किया है। साथ ही साथ इसमें 135 खातों को भी जानकारी हमको मिली है। इन 35 खातों में से चौरासी खातों को अभी तक हमने सील कर दिया है। इन खातों के अंदर वर्तमान में लगभग 30 लाख रुपए की राशि मौजूद है, जिसको फ्रीज कर दिया गया है, जिसको होल्ड कर दिया गया है। इन सात लोगों के अलावा हमको कुछ ऐसे भी लोग मिले हैं, चार लोग अभी तक हमने गिरफ्तार किए हैं जो अवैध तौर से अपने खातों का उपयोग आईपीएल सट्टे के संचालन के लिए।
राजनांदगांव की करेंगे बात, जहाँ पर पुलिस ने डीजे और धमाल पार्टी पर एक्शन लिया। दो डीजे और एक धमाल साउंड सिस्टम को जब्त किया। देर रात तक डीजे और धुआं बजाने को लेकर यह कार्रवाई अंजाम दी गई। पन्ना पुलिस ने पुलिस अधिकारी बनकर भोले भाले लोगों के साथ ठगी करने वाले ठग गिरोह के दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने इनके पास से तीस हजार रुपए नकद और तीन मोबाइल भी जब्त किए हैं। बताएँ कि गिरोह का एक सदस्य अब भी पुलिस की गिरफ्त से बाहर है, इसकी तलाश जारी है। इस गिरोह के लोग अपने आप को पुलिस अधिकारी बताकर लोगों से ऑनलाइन ठगी करा करते थे। दोनों अलवर जिले के राजस्थान के रहने वाले हैं।
वहीं हरदा जिले में समर्थन मूल्य पर गेहूँ खरीदी लगभग खत्म होने को है, लेकिन खरीदी केंद्र सूने पड़े हैं। इस बार समर्थन मूल्य पर गेहूँ खरीदी पिछले साल के मुकाबले कम हुई। इसका कारण किसान खरीदी केंद्र के बजाय कृषि मंडी में गेहूँ बेच रहे हैं। दरअसल कृषि मंडी में खरीदी केंद्रों से ज्यादा दाम मिल रहा है। यही कारण है कि किसान अपना गेहूँ वहाँ पर बेच रहे हैं। शंकराचार्य स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद ग्वालियर पहुँचे थे, जहाँ के कमल सिंह का बाग में शंकराचार्य की अगवानी की गई। इस मौके पर उन्होंने bjp के 400 पार के नारे पर निशाना भी साधा और कहा कि जिसका डंका बज रहा हो उससे 543 का नारा देना चाहिए था। वहीं संविधान खत्म करने के बयान पर और बहस पर कहा कि संविधान खत्म नहीं होगा, संशोधन होते हैं।
सब चुनाव के समय में कहे जाते हैं 400 का टारगेट कोई रखेगा तभी तो 300, 200, 150 पहुंचेगा। तो टारगेट तो अच्छा ही रखना पड़ता है। हम तो बड़े आश्चर्यचकित हैं कि जिस व्यक्ति का डंका बज रहा हो पूरे देश में और पूरे विश्व में, वो पाँच जहाँ पर संसदीय क्षेत्र हो वहाँ 400 पार का टारगेट रखे। हमको बड़ा आश्चर्य हुआ जब हमने ये टारगेट सुना। संविधान कभी खतरे में नहीं है। संविधान में संशोधन जितनी सरकारें आई हैं सबने अपने अपने समय में किया है। सौ से अधिक संशोधन अभी तक हो चुके हैं। अगर कोई और एक संशोधन कर देगा तो बहुमत होने के कारण वो बहुसंख्यक आबादी की बात को उसमें सम्मिलित करेगा।
श्रीलंका के नुवारा एलिया में सीता अम्मन मंदिर में कुंभाभिषेकम पूजा चल रही है। इस मौके पर दुनिया भर से श्रद्धालु यहां पर पहुँच रहे हैं। आर्ट ऑफ लिविंग के संस्थापक श्री श्री रविशंकर भी यहां पहुँचे और सीता माता मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा और कुंभाभिषेक अब संपन्न कराया। आपको बता दें कि सीता एलिया या अशोक वाटिका वो स्थान जहां पर देवी सीता को रावण ने बंधक बनाकर रखा था। श्री श्री कहते हैं कि ये वो स्थान है जहां सीता जी को आशा मिली थी, हनुमान जी आए थे और उन्हें आशा दी थी कि श्री राम आ रहे हैं और राम राज्य स्थापित होने जा रहा है। ये जगह पूरी दुनिया की महिलाओं के लिए एक उम्मीद होगी कि सच्चाई की हमेशा जीत होगी और महिलाएँ वास्तव में शक्तिशाली हैं। मैंने श्रीलंका सरकार से रामायण और इसकी शिक्षाओं को स्कूली पाठ्यक्रम में शामिल करने का अनुरोध किया है। ग्वालियर शहर जल संकट के मुहाने पर खड़ा है। यहाँ पर कई इलाके तो ऐसे हैं जहाँ पिछले 10 सालों की तुलना में जमीन का जल स्तर 10 से 20 मीटर तक नीचे चला गया है।
यानी ये शहर ग्राउंड वाटर लेवल के मामले में सेमी क्रिटिकल जोन में आ चुके हैं। ग्वालियर शहर की प्यास बुझाने वाला तिघरा डैम भी अब खाली होने लगा है। जल संकट के आहट को देखते हुए ग्वालियर नगर निगम शहर में एक दिन छोड़कर पानी सप्लाई कर रहा है, लेकिन शहर के कई इलाके भारी जल संकट से जूझ रहे हैं। ग्वालियर के दीनदयाल नगर, शताब्दीपुरम, आदित्यपुरम, गोकुलधाम, हजीरा के कई इलाकों में पेयजल सप्लाई नहीं होने से लोग खासे परेशान हैं। इलाकों में लोग निजी टैंकर से पानी खरीदने के लिए मजबूर हैं। उधर अफसर कह रहे हैं कि हाल ही में जल संकट को देखते हुए शहर में एक दिन छोड़कर पानी की सप्लाई शुरू की गई है। फिलहाल तो हालात सामान्य हैं। वहीं आगामी जल संकट से निपटने के लिए टैंकर संचालन की योजना भी बना ली गई है।
पहले भी परिषद ने एक प्रस्ताव पारित किया था जिसमें शहर में एक दिन छोड़ के एक दिन जल की आपूर्ति की जानी थी। उसमें भी आज के हिसाब से भी इकतीस जुलाई तक का हमारे पास पानी है। उसके अलावा भी हम लोग ने शासन से ये भी मांग की है कि अगर हमें ज़रूरत पड़ी तो हमें कुछ डेड स्टोरेज पेसारी और कैकेटो से लिफ्ट करना पड़ेगा।
प्राकृतिक रूप से संकट है, पर संकट को दूर करने के लिए हम शासन स्तर पर पूरा कार्रवाई कर रहे हैं और लोगों को पानी मुहैया कर।
ग्वालियर शहर में इस साल जल संकट के हालात बन रहे हैं। ग्वालियर के ग्वालियर, लश्कर, डीडी नगर सहित कई इलाके ऐसे हैं जहां पर हजारों की तादाद में परिवार पानी के लिए परेशान है। आप ये देख सकते हैं कि गोकुल विहार इलाका है जहां किस तरह से पानी की समस्या है। इस इलाके में करीब बीस हजार से ज़्यादा लोग जल संकट का सामना कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि बर्तन रखे हुए हैं, ये खाली बर्तन। News18 के जरिए हम इन लोगों की समस्या उठा रहे हैं। शायद नगर निगम के कान पर जू रहेंगे, शायद मध्य प्रदेश सरकार इन लोगों की समस्या को हल करने के लिए अब इस मामले को संज्ञान में ले। सुशील कौशिक, News18, ग्वालियर।
बुंदेलखंड के टीकमगढ़ जिले में इन दिनों तापमान 42 डिग्री सेल्सियस के पार हो चुका है और ऐसी तपती गर्मी में ग्रामीण इलाकों के लोग पानी के लिए परेशान हैं। हैंडपंप खराब पड़े हैं, पीने के पानी के लिए लोगों को घंटों कतार में लगना पड़ता है। कुएं में पानी का जल स्तर काफी नीचे है और जिले के ग्रामीण और शहरी इलाके में हर घर मुफ्त नल जल कनेक्शन देने के लिए जल जीवन मिशन का काम चल रहा है, लेकिन ठेकेदार और अधिकारियों की लापरवाही की वजह से लोग इसका लाभ लेने से वंचित हैं। जिला मुख्यालय से महज पांच किलोमीटर दूर हजूरी नगर लक्ष्मणपुर गांव के लोगों का आरोप है कि घटिया टंकी निर्माण और अधूरी लाइन की वजह से पानी नहीं पहुंच पाता। नतीजा ये कि ग्रामीण इलाकों में लोग तपती गर्मी के बीच पानी के लिए दो तीन किलोमीटर पैदल चलते हैं और कुएं के पानी से अपनी प्यास बुझाते हैं।
पानी की ये समस्या के ना तो यहाँ पे एक नल भी नहीं है और मतलब जितने भी लोग हैं मतलब पानी यहीं से भरते हैं, चाहे एक ही कुएँ से भरते हैं।
एक ही कुएँ से।
बहुत सारी भीड़ पड़ती है, एक तो गिरने का भी डर लगता है, किसी पे बनता भी है किसी पे नहीं भी बनता है।
पानी की बहुत बड़ी समस्या है।
कितने दूर से ले आने आओ
कम से कम दो किलोमीटर।
ये साटा डा, बोल डालें।
सांटा डला है कम से कम दो हज़ार चौबीस सौ फुट।
अच्छा जी कि, किसके कहाँ से ले रहे पानी?
ये अपना ही बोर है, बहुत दूर है।
उमरिया जिले के बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व से खबर है, जहाँ पर भालू मां के साथ उसके बच्चों का अटखेलियां करते हुए शानदार वीडियो सामने आया है, जिसे दर्शकों ने देखा भी और सफारी पर गए सैलानियों के सामने जैसे ही यह खूबसूरत नज़ारा नजर आया तो वो रोमांचित हो गए और भालू फैमिली की उछल कूद को तब तक निहारते रहे जब तक कि वो जंगल में ओझिल नहीं हो गए। वीडियो मगधी जोन का है, जिसमें बंदर भी नजर आ रहा है, लंगूर नजर आ रहा है। दरअसल मानो बंदर लंगूर जो है भालू फैमिली की चौकीदारी में तैनात बैठा हुआ है। सिवनी के पेंच टाइगर रिजर्व के नजदीक खबासा टूरिया सड़क पर दिन दहाड़े एक बाघिन का कुनबा नजर आया। बताया जा रहा है कि जुगनी बाघिन और उसके चार शावक जंगल से निकलकर सड़क पर आ गए और सड़क पार कर दोबारा फिर जंगल की ओर चले गए। इस दौरान सड़क से गुजर रहे राहगीरों की बाघिन और शावकों पर नजर पड़ी, जिसे देख राहगीरों की सांसें थम गई। उन्होंने इसका वीडियो भी बना लिया। और इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। खबरों का सिलसिला जारी है।